अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? I hope कि आप सभी लोग ठीक होंगे, खैरियत से होंगे और मज़े में होंगे। तो जनाब आज की जो वीडियो है ना वो मैंने उन सब लोगों के लिए बनाई है जो अपना ख्याल नहीं रखते या जिन्हें अपने लिए time nhi milta और वो बहाने बनाते रहते हैं। तो जल्दी से वीडियो स्टार्ट करते हैं। I hope कि आपको अच्छी लगेगी।
अपने लिए time निकालने का बेस्ट वे ये है कि आप सुबह जल्दी उठें। जब बाकी घर वाले सो रहे हों उस टाइम आप सिर्फ एक घंटा या आधा घंटा भी अपने लिए निकाल लेना तो आपके सारे काम भी ख़त्म हो जाएंगे और आप ज़्यादा फ्रेश और एनर्जेटिक फ़ील करेंगे पूरा दिन। तो सुबह उठ के नमाज़ कुरान पढ़ने के बाद आप कोशिश करें कि एक गिलास नीम गर्म पानी ज़रूर पिएं और उसमें वो चीज़ ऐड करें जो आपको सूट करती है। जैसे मैं लेमन और हनी ऐड करके पीती हूँ, वो मुझे बेस्ट लगता है। अभी आपको दिखाऊंगी। पहले ये प्यारी सी केटल तो देख लें जो मैंने रिसेंटली ऑर्डर की थी मेसी से, और इसमें पानी बॉयल कर सकते हैं आप, इसे टी वगैरह बना सकते हैं, लेकिन इसके अंदर नहीं बनानी, इसमें सिर्फ पानी बॉयल कर सकते हैं। जब हम कोई चीज़ लेना चाह रहे हों और उसे लेने के बाद जब फ़र्स्ट टाइम हम उसे यूज़ करते हैं तो कितना अच्छा फ़ील होता है ना। ये जो छोटी-छोटी सी चीज़ें होती हैं ना, इनकी चाहे इतनी अहमियत ना हो लेकिन फिर भी हमारे लिए बहुत ज़रूरी होती हैं और हर वो चीज़ जिससे हमें खुशी मिले और किसी को नुकसान ना हो वो ज़रूर करनी चाहिए।
यहाँ पे मैंने एक ग्लास नीम गर्म पानी लिया है, उसके अंदर फ्रेश लेमन जूस के कुछ ड्रॉप्स ऐड किए हैं, हाफ स्पून हनी ऐड किया है। इसे अच्छी तरह से मिक्स करना है और निहार मुंह पीना है। और इसके इतने ज़्यादा फ़ायदे हैं ना कि जब आप शुरू करेंगे इसे पीना तो कुछ ही अरसे के बाद आपको विजिबल डिफरेंस लगेगा। मैंने, अ, कुछ अरसा ना ये पिया नहीं तो मुझे फ़ील हो रहा था कि कोई कमी है, तो अभी मैंने दोबारा से स्टार्ट किया है और मैं इसे कंटिन्यू करूँगी। सुबह उठ के जब आप फेस वॉश कर लेते हैं ना तो उसके बाद आपने स्किन को मॉइस्चराइज़ ज़रूर करना है और सनस्क्रीन भी अप्लाई करनी है। डजेंट मैटर कि आप घर में रह रहे हैं या घर से बाहर जा रहे हैं। मैं सुबह उठ के फेस वॉश करने के बाद ना सेरावी का मॉइस्चराइजिंग लोशन अप्लाई करती हूँ जिसके अंदर एस पी एफ थर्टी है। और घर से बाहर जाते हुए मैं एक और सनस्क्रीन अप्लाई करती हूँ जो कि रिसेंटली मैंने लिया है, न्यूट्रोजिना का है, इसमें एस पी एफ सेवेंटी है। अगर आप अपनी स्किन की केयर करना चाहते हैं ना तो सनस्क्रीन तो लाजमी अप्लाई किया करें, क्योंकि इसके बगैर आपकी सारी स्किन केयर वेस्ट है। सिर्फ दो मिनट लगते हैं, क्योंकि फेस वॉश तो सभी लोग करते हैं, उसके बाद आपने मॉइस्चराइज़ करना है और सनस्क्रीन अप्लाई करनी है, दैट्स इट। तो आपकी मॉर्निंग स्किन केयर जो है वो कंप्लीट हो जाएगी। मैं अभी सिर्फ बेसिक स्किन केयर की बात कर रही हूँ, क्योंकि स्किन केयर जो है ना वो एक लंबा टॉपिक है और आजकल तो मैं अपनी स्किन को लेके थोड़ी सी परेशान भी हूँ, क्योंकि पिछले दिनों मैंने बिल्कुल भी अपना ख्याल नहीं रखा, स्किन केयर नहीं की, तो उसकी वजह से मुझे अपनी स्किन में थोड़ी सी जो है ना वो प्रॉब्लम्स भी नज़र आ रही थी। तो मैं डर्मेटोलॉजिस्ट के पास भी गई थी और आपके साथ भी सब कुछ मैं डिटेल में शेयर करूँगी आने वाली वीडियोस में। अभी कुछ चीज़ें हैं जो कि मैं ट्राई कर रही हूँ और अगर वो वर्क करेंगी तो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। पता है हर चीज़ जो है ना केयर मांगती है और जिस चीज़ को भी आप निगलेक्ट करेंगे ना वो इफ़ेक्ट होगी। तो अगर आप भी मेरी तरह से अपना ख्याल नहीं रख रहे थे तो अभी जो है ना ये वीडियो मैंने इसीलिए बनाई है कि मैं ख़ुद को भी मोटिवेट करूं और आप सबको भी मोटिवेट करूं। कभी-कभी हमारी ज़िंदगी में इतना कुछ हो रहा होता है, हमारी रूटीन इतनी बिज़ी होती है कि हमें लगता है कि हमारे पास अब अपने लिए time नहीं है, लेकिन टाइम जो है ना वो हमेशा निकालना पड़ता है, आपको टाइम मिलता नहीं अपने लिए। और कुछ लोग तो ये भी सोचते हैं कि अब अपना ख्याल रख के क्या करना है, अब तो आधी ज़िंदगी गुजर गई है, अब किसको दिखाना है, अब तो शादी हो गई, अब तो बच्चे हो गए। स्पेशली जो हाउस वाइफ्स होती हैं ना वो इस तरह से सोचती हैं, क्योंकि जो वर्किंग वीमेन होती हैं वो अप टू डेट होती हैं, वो अपना ख्याल अच्छे से रखती हैं, हर चीज़ को सही से मैनेज करती हैं। लेकिन हाउस वाइफ्स क्योंकि थोड़ी सी लेज़ी हो जाती हैं कभी कभी, मैं सबकी बात नहीं कर रही, मैं सिर्फ उनकी बात कर रही हूँ जो अपना ख्याल नहीं रखती हैं। और अपना ख्याल रखने का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि आप अपनी स्किन केयर करें और फैशन वगैरह करें, बल्कि अपना ख्याल रखने के लिए सबसे ज़रूरी है आपको अपनी हेल्थ की केयर करना, अपनी मेंटल हेल्थ के बारे में सोचना, क्योंकि पीस ऑफ माइंड जो है वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप रिलैक्स नहीं होंगे, आप खुश नहीं होंगे, तो आप दूसरों को भी खुश नहीं रख सकेंगे। आप यकीन करें, जब आप अपनी केयर करना स्टार्ट करेंगे ना तो आपको इतनी अच्छी फील आएगी, एक कॉन्फिडेंस मिलेगा आपको, और उससे आप अपने हर काम को अच्छे से मैनेज कर सकेंगे। मैं पिछले कुछ अरसे से ना काफ़ी बिज़ी रह गई थी, तो अपना ख्याल नहीं रख सकी, क्योंकि घर लिया हमने तो दो महीने तो उसमें ही लग गए घर ढूंढने में, सर्च करने में, और उसके बाद घर मूव किया हमने, तो ये भी आपको पता है कितना लंबा काम होता है। और बच्चों को भी छुट्टियां थीं, तो बस इस सब में मैं अपने आप को भूल ही गई थी। और अभी बच्चों का स्कूल स्टार्ट हुआ तो फिर मुझे भी थोड़ा सा होश आया, तो अब मैं जो है ना अपनी भी केयर करूँगी और साथ साथ आपको भी सारी इन्फॉर्मेशन दूँगी। तो आने वाले व्लॉग्स जो है ना वो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे, क्योंकि आपको पता है कि मेरी लाइफ में जो कुछ चल रहा होता है मैं वही शेयर करती हूँ। तो पिछले दिनों घर की सफाइयाँ और ये सब चल रहा था तो वही मैं शेयर कर रही थी, और अभी जो है ना मैं आपके साथ डिफरेंट डिफरेंट तरह के व्लॉग्स शेयर करूँगी इंशाल्लाह। यहाँ पे बच्चों के स्कूल जाने का टाइम हो गया था तो मैं उनको स्कूल छोड़ने के लिए जा रही थी, और इस तरह से मेरी जो है ना वॉक भी हो जाती है अच्छी खासी। पहले मैं इवनिंग में वॉक करती थी, लेकिन जब से बच्चों का स्कूल स्टार्ट हुआ है तो इनको लेने जाती हूँ, इनको छोड़ने जाती हूँ, इस सब में मेरी ट्वेंटी फाइव मिनट्स की वॉक हो जाती है टोटल। वॉक करना हम सब के लिए कितना ज़्यादा ज़रूरी है ये तो आपको अच्छी तरह से पता होगा। वैसे अगर आप लोग कहेंगे तो मैं इस पे भी एक वीडियो बना लूँगी ताकि आपको उससे मोटिवेशन मिले और आपको पता चले कि वॉक करने से एक्चुअली हमारी बॉडी में क्या-क्या होता है। यहाँ पे अब मैं वापस आ गई थी, आके मैंने नाश्ता किया, उसके बाद मैं थोड़ी देर रिलैक्स करती हूँ। आजकल यूट्यूब से रिलेटेड कोई काम हो तो वो कर लेती हूँ, वॉइस ओवर कर लेती हूँ उसी टाइम में, और फिर मैं उठ के फ्रेश अप होती हूँ। ये एक्चुअली मेरा मी टाइम होता है, क्योंकि बच्चे स्कूल गए होते हैं, हस्बैंड मेरे सो रहे होते हैं, तो इस टाइम मैं वो करती हूँ जो मुझे करना अच्छा लगता है। और कभी किचन का कोई ज़्यादा काम हो तो वो कर लेती हूँ, और डिपेंड करता है कि क्या स्केड्यूल है मेरे पूरे दिन का। मैंने एक पाउच में ना थोड़ा सा मेकअप का सामान रखा हुआ है, क्योंकि हस्बैंड रूम में सो रहे होते हैं तो इस टाइम मैं यहीं पे ही रेडी हो जाती हूँ, जो भी मैंने हल्का फुल्का कुछ टचअप करना होता है। तो सीसी क्रीम लगा लेती हूँ मैं शनैल की, या फिर कोई और क्रीम लगा लेती हूँ इस टाइम डे केयर वगैरह। और उसके अलावा हल्की सी लिपस्टिक लगा लेती हूँ अगर दिल कर रहा हो तो, और आइज़ के कॉर्नर्स भी मैं बना लेती हूँ। वैसे तो रात को सोने से पहले भी मैं अक्सर काजल लगा लेती हूँ आँखों में, तो सुबह उठ के जब फेस वॉश करती हूँ हल्का हल्का सा रह जाता है, तो उसी को हल्की सी मैं शेप दे देती हूँ।
कभी मूड ना हो रहा तो मैं नहीं भी रेडी होती, लेकिन यूजुअली मैं इसी तरह से ही रेडी होती हूँ। हल्का फुल्का सा टचअप कर लेती हूँ, उससे मुझे फ़्रेश फील होता है और अच्छा फील होता है। यूट्यूब के लिए जब मैंने व्लॉग्स बनाने होते हैं तो भी मैं इसी तरह से ही रेडी होती हूँ। कभी दिल ना करा हो तो मैं सीसी क्रीम नहीं भी लगाती, लेकिन यूजुअली मैं लगाती हूँ। तो यहाँ पे रेडी होने के बाद मैंने वीडियो की जो स्टार्टिंग और एंडिंग करनी थी वो रिकॉर्ड की और कुछ और बोलने का तो मौका नहीं मिला क्योंकि मेरे हस्बैंड उठ गए थे। तो बस फिर जल्दी से उनका नाश्ता बनाया और उसके बाद एक ज़रूरी काम करना था मुझे आज। एक्चुअली मैंने सोचा था कि मैं मैनिक्योर करूँगी, लेकिन क्योंकि मैं वीडियो भी साथ साथ रिकॉर्ड कर रही थी तो इसमें टाइम जो है वो ज़्यादा लगता है, आपको पता है। तो कुछ ना करने से बेहतर था कि मैं थोड़ा सा कुछ कर लेती, इसलिए मैं यहाँ पे स्क्रब जो है ना वो कर रही हूँ। ये स्क्रब जो है ना वैसे तो मैंने फ़ेस के लिए लिया था, लेकिन ये थोड़ा सा हार्श लग रहा था स्किन पे, तो इसलिए फिर मैंने इसको बॉडी के यूज़ के लिए रख लिया। और जिस तरह से फेस को एक्सफोलिएट करना ज़रूरी होता है उसी तरह से पूरी बॉडी को भी एक्सफोलिएट करना ज़रूरी है। तो कभी-कभी शावर लेते हुए आप जो है ना स्क्रब कर लिया करें पूरी बॉडी पे। ये इतने एक्सपेंसिव नहीं होते, अगर आप चाहें तो होममेड भी बना सकते हैं, लेकिन किया ज़रूर करें, चाहे वंस इन अ मंथ करें पर किया करें। और इसके अलावा मैनीक्योर, पेडिक्योर ये भी बहुत ज़रूरी है करना। सेल्फ़ ग्रूमिंग जो है ना वो हम सब के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और उसमें इतनी सारी चीज़ें आती हैं। मैंने एक वीडियो भी बनाई थी उस पर स्पेशल और आप लोगों ने बहुत पसंद भी की थी, लेकिन जो न्यू सब्सक्राइबर्स हैं उनके लिए मैं लिंक दे दूँगी डिस्क्रिप्शन में, आप चाहें तो देख सकते हैं। यहाँ पे मैं एक छोटा सा पार्सल ओपन कर रही हूँ जो कि इंडिया से स्पेशल मंगवाया था मैंने, और इसमें बहुत ही ख़ास चीज़ है जो कि मैं बहुत टाइम से लेना चाह रही थी और फाइनली मुझे I think eBay से मिल गई थी या अमेज़ोन से ली थी। मैं मेक श्योर करूँगी और लिंक जो है ना वो नेक्स्ट वीडियो में दूँगी, क्योंकि अच्छे से मैं यूज़ करके जब इसे सेटिस्फाई होंगी ना तो फिर ही आपको रेकमेंड करूँगी। ये एक्चुअली नेल्स के लिए ना मैंने स्पेशल मेहंदी मंगवाई थी जिसे I think अर्क कहते हैं। तो ये मेरा दिल तो करा था कि उसी टाइम अप्लाई करूँ, लेकिन बच्चों को स्कूल से लेने जाना था और लंच भी रेडी हो रहा था साथ साथ, तो इसको एक घंटा लगना था, इसलिए मैंने सोचा वापस आके बाद में कर लूँगी आराम से। जब मैं बच्चों को स्कूल से लेने जाती हूँ ना तो उस टाइम इतनी तेज़ धूप होती है, ऐसे लगता है कि मेल्ट हो जाओगे आप। और सेवेंटी एस पी एफ वाला सनस्क्रीन जो है मैं अप्लाई करती हूँ, जो कि पहले बिल्कुल भी नहीं करती थी, और I think उसी वजह से मेरी स्किन जो है ना काफ़ी डैमेज भी हुई है। सन टैन तो होता ही है, लेकिन ऐसे लगता है कि जैसे स्किन जो है ना आपकी बर्न हो रही हो। तो बस मैं कोशिश कर रही हूँ आजकल कुछ रेमेडीज़ वगैरह करूँ और स्किन को थोड़ा सा बेहतर करूँ, इसलिए आजकल मैं कैमरा भी ना थोड़ा दूर ही रखती हूँ ताकि स्किन जो है ना वो मेरी क्लोज से नज़र ना आए। फ़िल्टर वगैरह मैं बिल्कुल भी नहीं लगाती। अक्सर मुझे इस तरह के कमेंट्स आते हैं कि आप फ़िल्टर यूज़ करती हैं, तो फ़िल्टर मैं सिर्फ इंस्टा की स्टोरी पे कभी-कभी लगा लेती हूँ, यूट्यूब की वीडियो पे मैंने कभी फ़िल्टर नहीं लगाया। और आप सोशल मीडिया पे जितने भी तरह के पिक्चर्स वगैरह देखते हैं इन्फ्लुएंसर की, तो बिल्कुल भी उसे इम्प्रेस ना हुआ करें, क्योंकि इतना कुछ आ गया, इतनी तरह के फ़िल्टर्स आ गए हैं। मुझे वैसे इतना ज़्यादा पता नहीं है इन चीज़ों के बारे में, लेकिन सुना मैंने यही है कि बहुत कुछ ऐसा आ गया जो बिल्कुल नेचुरल लगता है देखने में और होता नहीं है लेकिन असल में।
मैंने देखा है बहुत सी लड़कियाँ ना इस तरह की पिक्चर्स वगैरह देख के इम्प्रेस हो जाती हैं और ख़ुद को जब वो देखती हैं शीशे में तो डिप्रेस फील करती हैं। तो बिल्कुल भी इस तरह से फ़ील ना किया करें, क्योंकि जो दिख रहा होता है ना असल में वैसा होता नहीं है। मैं किसी को गलत नहीं कह रही हूँ, क्योंकि सबका अपना अपना काम है और चीज़ें सेल करने के लिए उन्हें इस तरह के टैक्टिक्स करने पड़ते हैं। लेकिन आप ट्रैप मत हुआ करें और अपने पैसे जो है ना वो महंगी महंगी क्रीमों में ख़र्च करने से बेहतर है कि आप हेल्थी डाइट लें और फ्रूट्स और वेजिटेबल्स ज़्यादा खाएँ, एग्स लें और इस तरह की डाइट लें जिससे आपकी हेल्थ भी अच्छी हो, आपकी स्किन भी ग्लो करे नेचुरली। हाँ, बेसिक स्किन केयर के लिए जो भी प्रोडक्ट्स होती हैं वो ज़रूर लें, लेकिन रीज़नेबल प्राइस में लें और वो चीज़ें लें जिनसे वाकई आपको फ़ायदा हो, आपको फ़ील हो। बाकी आप होम रेमेडीज़ भी कर सकते हैं और अपने बहुत सारे पैसे जो है ना वो बचा सकते हैं, क्योंकि आजकल वैसे इतनी महंगाई हो गई है कि हर इंसान यही कोशिश कर रहा है कि उसके जो बजट है ना वो अंडर कंट्रोल रहे। यहाँ पे अब मैं फाइनली जो मेहंदी थी अप्लाई कर रही हूँ अपने नेल्स पे और देखते हैं कि इसका रिज़ल्ट कैसा आता है। और लाइट यहाँ पे बहुत अच्छी आ रही थी, क्योंकि डे लाइट जब आती है ना तो वो वीडियो में बहुत अच्छी लगती है। और इस घर में जब से हम मूव हुए हैं ना तो मेरी लाइट की सेटिंग सही नहीं हो रही है, इसलिए पिक्चर जो है ना कहीं पे क्लियर नहीं होती, कहीं पे फॉगी सी होती है, क्योंकि फ्रंट कैमरा से ही मैं यूजुअली बनाती हूँ। वैसे मैंने कैमरा लेना है अभी प्रोफेशनल, तो जल्दी जो है ना फिर मैं लूँगी और उससे बेहतर क्वालिटी होगी वीडियो की। आप लोग मेरी वीडियोस को इतना ज़्यादा पसंद करते हैं, इतना अप्रिशिएट करते हैं और इतने प्यारे प्यारे कमेंट्स करते हैं। सच में जब मैं पढ़ती हूँ ना तो मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है और मेरा दिल करता है कि मैं इससे बेहतर जो है ना आपको क्वालिटी भी दूँ और कंटेंट भी दूँ। आजकल मैं काफ़ी टाइम लगा रही हूँ कंटेंट को इम्प्रूव करने में और आपके लिए नई नई चीज़ें लाने में। तो आप लोग भी बताइएगा आपको किस तरह का कंटेंट देखना अच्छा लगता है मेरे चैनल पर, ताकि मैं उस सबको भी साथ जो है ना वो लेके चलूँ। और मुझे बताइएगा कि इस वीडियो से आपको कितनी मोटिवेशन मिली है और जो लोग भी अपना ख्याल नहीं रख रहे थे अब वो अपना ख्याल रखेंगे और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि हमने आज से ही स्टार्ट करना है, कल का बिल्कुल भी नहीं करना, आज से ही करना है जो भी करना है। यहाँ पे मेहंदी जो है वो मैंने अप्लाई कर दिया नेल्स पे और दिखाती हूँ अभी आपको कैसी लग रही है। वैसे इसको ना थोड़ा सा मुश्किल हो रहा था संभालना, क्योंकि लिक्विड था तो वो कभी एक साइड से गिरा था, कभी दूसरी साइड से गिरा था, तो मैंने शायद थोड़ा ज़्यादा लगा लिया। और बच्चे भी क्योंकि आ चुके थे स्कूल से, तो इसलिए जो है ना मैं उनमें भी थोड़ा थोड़ा बिज़ी हो रही थी, तो मेरी फिंगर्स पे भी लग रहा था कहीं कहीं पे। तो एक घंटे के बाद फिर मैंने इसको वॉश कर लिया था और ये देखें अभी मैं आपको इसकी फ़ाइनल लुक दिखाती हूँ। एक बार फिर से मैं इसे अप्लाई करूँगी और I think फिर सही रिज़ल्ट आएगा और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूँगी फिर।
अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी है तो जल्दी से लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दें। आपसे मुलाकात होगी बहुत जल्द नेक्स्ट व्लॉग में। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें और दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।